Hello guys, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते and Sat Sri Akal guys, welcome back into our channel Pakistani reactions. Guys, my name is Hassan Asir.
Ammad Latif.
So guys, आज की जो वीडियो का टाइटल है वो ये है कि Major Gaurav Arya explains situation, current situation in Afghanistan and future and its future.
हाँ, जो करंट सिचुएशन थी वो हमने एक्सप्लेन कर दी थी, पार्ट 1 था, ये सेकंड पार्ट है। इसमें हम लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा,
इसमें हम करेंगे फ्यूचर ऑफ अफगानिस्तान, मतलब इस टॉपिक पे बात होगी मेजर साहब की। और अगर आपने करंट सिचुएशन की देखनी तो हमारी लास्ट वीडियो जो रिसेंट आई है, कल ही आई, वो उसको जाकर देख लें। इस बहरहाल वीडियो में जो मेजर साहब है फ्यूचर अफगानिस्तान मतलब प्रेडिक्शन करेंगे, कुछ भी बताएंगे क्या सीन होने वाला है क्या नहीं है।
जरूर देखिएगा।
तो हम बगैर किसी तरीके गाइस वीडियो की तरफ चलते हैं, इसके बाद मजे की डिस्कशन जरूर करेंगे। तो हमेशा की तरह काउंटिंग के साथ गाइस स्टार्ट करते हैं। 3 2 1 स्टार्ट।
इनको पूछ तो, तुम्हारी खुद की फौज की हिम्मत नहीं कश्मीर में आने की, इसीलिए कह रहे हैं तालिबान को भेज देंगे। मुझे एक बात पाकिस्तानी को समझ में नहीं आती, अरे तुम चाहते हो कि मुल्ला बरादर 1000 तालिबानी कश्मीर में भेज दे इंडियन आर्मी से लड़ने के लिए, ठीक है, अग्रीड, हम मना नहीं कर रहे, स्वागत है आपका, आप आइए। लेकिन जितना हक मुल्ला बरादर पे जताते हो तुम, उतना कमर जावेद बाजवा पे भी जता दो। अपने जर्नैल से तो बोलो कि भाई तुझे दिया था 3 साल का एक्सटेंशन, लड़ेगा किस दिन, किस दिन लड़ेगा? कि सिर्फ मेडल लटका के वहां पे बैठना है और कोई काम वाम नहीं है, लड़ो। तो वही चीज है, चाइना ने मेडल जीत लिए, वेल डन। अफगान तालिबान काबुल पर चढ़ दौड़ा, वेल डन। ईरान के पास तेल है, वेल डन। तुर्की ने टीवी सीरियल बनाई, वेल डन। अब कश्मीर में लड़ेगा कौन? अफगान। ये नहीं लड़ेंगे खुद, जो पाकिस्तान के पंजाबी हैं वो कहीं नहीं लड़ेंगे, वो बैठ के कढ़ाई खाएंगे, वो बैठ के पाए खाएंगे, उनका यही काम है बस, सवेरे से रात तक खाएंगे, लड़ाएंगे किसी और को। अरे तुम में हिम्मत है तो तुम लड़ लो, या तुम में हिम्मत नहीं, तुम्हारी फौज में तो हिम्मत होगी। तुम कहते हो वर्ल्ड की नंबर 1 है, चलो तुम्हें अच्छा लगता है, हम भी कह देते हैं यार नंबर 1 है, चलो तुम्हें अच्छा लगता है ना सुनने में, कहते हो वर्ल्ड की नंबर 1 है, पर भाई अपनी फौज को तो बोलो लड़े। कश्मीर को आजाद करना, ईमान तकवा जिहाद फी सबीलिल्लाह, ये तालिबान का नारा तो नहीं है, ये पाकिस्तानी फौज का नारा है। तो पाकिस्तानी फौज से क्यों नहीं कहते कि तुम कश्मीर पर चढ़ो, लड़ाई करो ना, कश्मीर पर चढ़ाई करो ना। हमें भी तो लगे कि हमारे दुश्मन में कुछ वेट है, कुछ वजन है। ये हर समय उम्मीद किसी और से रखते हैं, अमेरिका पैसे दे देगा, तालिबान हमारी लड़ाई लड़ लेगा, चाइना से भी हम थोड़े से पैसे ले लेंगे, अब तुर्की से हम थोड़ा घूमने चले जाएंगे तुर्की में फ्री में, तुर्की से हम भी पैसे ले लेंगे, मलेशिया हमें कुछ और दे देगा, पाम ऑयल दे देगा, ईरान हमें ये सबसे मांगने में लगे हुए हैं। ये अफगान तालिबान वाला मामला भी जो है ना, ये पाकिस्तान की खैरात मांगने की आदत है, क्योंकि उनसे क्या मांग रहे हैं, पैसे तो मांग नहीं सकता, तालिबान के पास है नहीं। ये पाकिस्तानी तालिबान से भी फाइटर मांग रहे हैं कश्मीर में लड़ने के लिए, क्योंकि इनको लगता है कि वो कश्मीर आज़ाद, इनको एक बार ये लगा था कि हम जोर बाजू से कश्मीर को आज़ाद कर लेंगे, कोट एंड कोट। इनको बड़ा, ये लाहौरी जो है ना, लाहौरी, इनको बड़ा शौक है कश्मीर आज़ाद करने का। कराची वाले पैसे वैसे कमाने के चक्कर में, कराची वाले कह रहे हैं भाई देखो दूर करो ये सब बातें, हमारे पास टाइम है, ऑफिस का टाइम निकल रहा है, वो प्रोफेशनल लोग हैं, वो इन सब चक्करों में नहीं पड़ते। ये लाहौरी हैं, सवेरे पाए खाए, लस्सी पी, लेट गए, उसके बाद कश्मीर की आज़ादी का जुनून उनके ऊपर चढ़ता है। अच्छा, जितने भी लाहौरियाँ हैं ना, इन सबको कश्मीर आज़ाद करना है, पर कश्मीर आज़ाद कोई और करेगा, ये लाहौरी कभी नहीं करेंगे।
ये पंजाबी में और गंदी उर्दू में बात करते हैं, मैंगल्ड उर्दू में, और ये कैसे आज़ाद कराएंगे? अब इनको अफगान तालिबान चाहिए जो जाएं और कश्मीर को आज़ाद कराएं, ये इनका इंटरेस्ट है। जस्ट इमेजिन, पहले खुद करवाना चाहते थे, खुद फेल हो गए, फिर उन्होंने टेररिस्ट भेजे अंदर, वो फेल हो गए, फिर किसी ने बोला कि साहब ये चीन आज़ाद करवा देगा, देख लेना, चीन जो है ना वो शायद कश्मीर आज़ाद कराए। फिर चीन के पीछे पड़े, चीन ने बोला तुम्हारा दिमाग विमाग खराब है, हम पैसे कमाने वाले लोग हैं यार, हम गल्ले पे बैठे लोग हैं, ये आज़ाद फाज़ाद कराने का चक्कर नहीं है हमारा, we are sensible people, हम धंधे की बात करो, पैसे की बात करो हमसे। ये आज़ादी है और मुल्कों में ये होना चाहिए और ये लंबी चौड़ी बात है नहीं, चीन के साथ बात करो पैसे की, तुम्हारे पास कितने और हमारे पास कितने, let's talk business, talk sense. I have been to China many times, Vaibhav, and I realize one thing about the Chinese, they always talk business. Chinese के साथ बात करो, धंधे की बात करो। ये पाकिस्तानी लाहौरी ना फालतू की बातें करते हैं, that is why Chinese get irritated with them. दुनिया भर की बातें कर रहे हैं, धंधे की बात नहीं कर रहे। They never talk money. ये पैसे की बात करेंगे लाहौरी तो मांगेंगे पैसे, देने की बात कभी नहीं करेंगे। अच्छा, एक और चीज़, इन्होंने सबसे तवक्को रखी कि कोई ये कर देगा, कोई ये कर देगा। फिर उन्होंने बोला कि नहीं, तुर्की आवाज़ उठाएगा कश्मीर के बारे में। तुर्की ने ज़्यादा कुछ नहीं बोला। मलेशिया वो बुड्ढे के टांग तोड़ दी हमने, पाम ऑयल नहीं लिया उससे, वो चला गया लंगड़ाते हुए, ठीक है, वो फारिग हो गया बुड्ढा। इन्होंने फिर बोला कि इंडोनेशिया कुछ करेगा, इंडोनेशिया ने बोला भाई राम राम, तुम चलो। ये सबसे जलील होने के बाद वैभव, इन्होंने बोला कि इमरान खान जो है वो कश्मीर का सफ़ीर बनेगा। उन्होंने कश्मीर सफ़ीर बनने का अनाउंसमेंट करा था, 3 महीने बाद India ने एब्रोगेशन ऑफ 370 कर दिया। 370 35 है, 5 अगस्त को चला गया। अब ये चाहते हैं, आखिरी इनकी उम्मीद है तालिबान के तालिबान कुछ करके इनको कश्मीर देगा। ये आदत है पाकिस्तानियों की। तालिबान को कश्मीर में लाना चाहते हो, आज मैं ऑफिशियली ऑन the record कह रहा हूँ, स्वागत है आपका, आइए कश्मीर, कुछ दिन तो बताइए कश्मीर में। अब एक आखिरी एक और फैक्टर आ रहा है नदर्न अलायंस का। पहली बात तो जिन लोगों को ये लगता है कि Afghanistan में पश्तून मेजॉरिटी है, वो गलतफहमी है उनकी। पश्तून्स सबसे ज़्यादा हैं वहाँ पे, लेकिन मेजॉरिटी मतलब क्या वो 50% है? नहीं, वो 40 से लेकर 45% है। वहाँ पे ताजिक भी हैं, वहाँ पे उज़्बेक भी हैं, वहाँ पे हज़ारा भी हैं, वहाँ पे कुछ बलोच भी हैं, वहाँ पे अलग अलग किस्म के मुख्तलिफ लोग हैं वहाँ पे, ठीक है। नदर्न अलायंस फैला हुआ था। नदर्न अलायंस आज की तारीख में है पंजशीर वैली में। अहमद शाह मसूद को कहते थे वैभव एक टाइम पे ना, लायन ऑफ पंजशीर, जिसको असैसिनेट कर दिया था वो कैमरा के अंदर बॉम्ब डाल के, अलकायदा वगैरह ये सब। चाहे आप Afghanistan में बुरहानुद्दीन रबानी का नाम लें, फॉर एग्जाम्पल, मैं उदाहरण दे रहा हूँ, अब्दुल्ला अब्दुल्ला का नाम लें, ठीक है। फिर आप और भी इनके जो दीगर लीडर्स रह चुके हैं, ये सब कौन हैं? ये सब नदर्न अलायंस वाले लोग हैं।
कि जब 9/11 के बाद तालिबान भाग गया था तो ये लोग आए और उन्होंने इख्तिदार संभाला काबुल में, राइट। अब जो अशरफ गनी है, अशरफ गनी तो एक ज़माने में अमेरिकन सिटीजन हुआ करता था, फिर वो Afghanistan में आया और फिर उसको क्योंकि उनको बनाना था उसने अमेरिकन सिटीजनशिप अपनी दे दी और उसने अफगान सिटीजनशिप ले ली। कम से कम अफगानों में इतनी तो तमीज़ है कि कोई भी इंपॉर्टेंट अगर ओहदे में होगा, he has to be an Afghan citizen. कम से कम अफगानों में इतनी गैरत तो है। पाकिस्तानियों का तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अमेरिकन है यार, वो पाकिस्तानी सिटीजन ही नहीं है, या कम से कम उसके पास ग्रीन कार्ड है अमेरिका का, अगर फुल फ्लेजेड सिटीजन नहीं है तो। मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखो, बात यह है कि ये जो नाम मैंने लिए ना, ये सब नदर्न अलायंस वाले लोग हैं। अब अहमद शाह मसूद तो नहीं रहे, उनका बेटा जो है अहमद मसूद, वो पंजशीर में बैठा हुआ है। अमरुल्ला सलेह वहां पे पहुंचा। अमरुल्ला सलेह ने 2-3 बातें बोली। पहली चीज ये बोली कि I am the president of Afghanistan according to the constitution of Afghanistan. Amrullah Saleh ने अपने आप को Afghanistan का प्रेसिडेंट डिक्लेयर करा। फिर अहमद मसूद, जो कि अहमद शाह मसूद का बेटा है, उसके साथ मिलकर इन्होंने वॉर डिक्लेयर कर दिया तालिबान के ऊपर। अब क्या होगा कि जो चाइना के जो मुखालफत करते हैं, चाइना के खिलाफ जो नेशंस हैं, वो उनको पैसा देंगे। और मैं तो कह रहा हूं India को भी एक बजट बना देना चाहिए इसका। सीधी सादी बात है, हमारे पास देखो क्या है, पैसा है। We are not interested in putting troops on the ground in Afghanistan because logistical line of बड़ा मामला है थोड़ा सा, और कोई इशू नहीं है। We would have put troops, the only issue is how to get to Afghanistan, how to go out, that is the only problem. But पैसा तो आजकल आप इंटरनेट से ट्रांसफर कर सकते हैं। हर महीने $100 मिलियन आप दे दें। India के लिए $1.2 बिलियन ईयर कुछ भी नहीं है। ये भगोने की खुरचन है नीचे से, ये कहीं से निकल जाएगी, ठीक है। भारत के लिए खुरचन है ये, खुरचन जो पतीले के नीचे जब बिरयानी खुरच के निकालते हैं ना, वो वाली है भारत के लिए। थोड़े खुरचन का एक छोटा सा टुकड़ा, $1.2 बिलियन ईयर। आप अहमद मसूद को बोलें कि हम तुम्हें हर महीने $100 मिलियन देंगे, 100 मिलियन एक तारीख को तुम्हारे अकाउंट में हिट कर जाएगा। तुम आर्मी पालो, तुम सब कुछ पालो। इसके अलावा हम तुम्हें हेलीकॉप्टर्स देंगे, इसके अलावा तुम्हें टैंक्स चाहिए, हम तुम्हें टैंक्स देंगे। आप उनको दे दीजिए टैंक्स। आपके पास T-72 पड़े हैं, वैसे भी आप चेंज करने वाले हैं, और T-72 are perfectly serviceable, the perfectly serviceable good tanks, आप दे दीजिए उनको। अब आप पहुंचाएंगे कैसे, ये आपको देखना पड़ेगा। How will the tanks reach Panjshir, वो देखना पड़ेगा, क्योंकि it's a very convoluted process. वरना आप जो नेबरिंग कंट्रीज हैं सेंट्रल एशिया की, आप उनसे बोलिए कि वो पहुंचाएंगे, आपको India से थोड़ा ना फ्लाई इन करना है, आप उल्टी तरफ से मंगवा लीजिए, पैसे ही तो देने हैं इनको, पैसे दीजिए, इनको लेटेस्ट वेपनरी दीजिए, इनसे बोलिए कि अपनी फौज इकट्ठा करें। And there are enough Tajik and Uzbek यार, आप 2 लाख की फौज इकट्ठा करो और India उस फौज को फंड करेगी along with some other countries. उस फौज का जो लीडर है जो इंटरिम गवर्नमेंट का लीडर आप बनाइए अमरुल्ला सलेह को, और फौज के लीडर बनाइए अहमद मसूद को, वो चीफ बन जाएगा उनका, जैसे chief of army staff of the Northern Alliance type जो भी बनाना है। और उसको बोलिए कि साहब आप करो, उसका पैसे लो, हर महीने पैसे लो, हर महीने आपको पैसा मिलेगा, आपकी फ़ौज की तनख्वाहें, उनका वेलफेयर वगैरह सब कुछ, उनकी ट्रेनिंग सब कुछ करो और चढ़ दौड़ो तालिबान के ऊपर, ठोक दो उनको, हज़ारों को लो, ताजिक को लो, उज़्बेक को लो, सब Afghanistan के तो अंदर हैं। और बाकी सब तो भाग गए, अशरफ गनी भाग गया ना, बाकी सब भाग गए इनके, marshal Dostum, everybody is gone. But Amrullah Saleh तो अभी तक Afghanistan में है, पंजशेर तो Afghanistan में, नॉर्थ ईस्ट के ऊपर। तो India should do it, India should fund the Northern Alliance. या फिर India बोले अगर ये नहीं करना है, अगर India ये नहीं करना चाहता, फिर आप तालिबान से बात करो। लेकिन एक बात ध्यान रखना, तालिबान से आप बात करोगे, you will never be able to write the cheques as large as the Chinese. इस चीज का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो बेट करना पड़ेगा India को, India किस पे पैसा लगाएगा, कौन से घोड़े पे पैसा लगा रहा है, ये India को देखना है। अगर India नॉर्दर्न अलायंस पे पैसा लगाएगा तो ठीक है, अगर India कहता है कि हमें तालिबान के साथ एंगेज करना है, तो फिर आप एक बात समझ लेना, Taliban will be totally under the control of the Chinese. Chinese चाहते क्या है यार वैभव? चाइनीज के भी दो तीन एम्स है ना। चाइनीज ये चाहते हैं, पहली चीज दुनिया को ये दिखाना कि जहां पे रशिया यूएसएसआर फेल हो गया, जहां पे America the world sole super power fail हो गया, वहां पे China will succeed. How will they succeed? Russia made the mistake of putting boots on the ground, America made the mistake of putting boots on the ground. America को और भी एक खुजली थी, डेमोक्रेसी, वुमेन्स राइट्स। चाइनीज कहते हैं यार किसी की राइट कुछ नहीं होती, राइट सिर्फ चाइनीज आदमी की होती है, बाकी तुम दुनिया भर में सब जानवर हैं, सिर्फ चाइनीज अच्छे लोग हैं। ठीक हो गया। तो चाइनीज ने क्या करा है? चाइनीज ने बोला कि हम एक चाइनीज सोल्जर नहीं डालेंगे Afghanistan में। तुम्हें कितने चाहिए? साहब मुझे 10 मिलियन चाहिए। ये लो 20 मिलियन, मुंह पे पैसे ठूस है, जमीन पर पड़े रहो, जब हम बोलेंगे तब भौंकना, जब हम बोलेंगे पूंछ हिलाना। कहानी खत्म। ये चाइनीज मॉडल है। कहीं पे भी दुनिया में किसी भी 50-60 मुल्कों में जहां पे भी चाइना ने इन्वेस्टमेंट करी है, चाइना ने एक चाइनीज सोल्जर नहीं डाला वहां पे। Money talks. और जो अफगान आर्मी पैसे के लिए अपने मुल्क को बेच सकती है, भाई एक ही घर में दो लड़के हुए, एक बेटा तालिबान चला गया, एक बेटा अफगान फौज चला गया, तो आपको क्या लगता है एक बार इख्तदार में आ गए और एकदम सेटल हो गए? देखो बकरा जब कटेगा तब बटेगा। अभी तक तो बकरा बड़ा ही हो रहा था, मोटा हो रहा था, अब बकरा कट गया है, अब बटेगा। और इसमें कई सारे तालिबान में ऐसे लोग होंगे, कमांडर्स होंगे, कि वॉरलॉर्ड्स वाली कंट्री है ना ये, उसमें कई लोग होंगे जो डिससेटिस्फाइड होंगे कि भैया मुझे तो गोल बोटी चाहिए थी, तुमने मुझे चीथड़ा दे दिया। को बोलेगा साहब मुझे रान का पीस चाहिए था, आपने तो मुझे कुछ और ही था, आपने पूंछ पकड़ा दी दिल्ली में, पूंछ का क्या करूँगा। It is like that. बकरा जब कटेगा तब बटेगा। अब कट चुका है बकरा, अब बटने में कई लोग, because you cannot make everybody happy, everybody has got an outsize sense of his own contribution to the cause.
हम इस कमरे में 4 लोग बैठे हैं, ठीक है, आपको कुछ लगता है, आदित्य को कुछ लगता है, सैंडी को कुछ लगता है, मुझे कुछ लगता है। अब है क्या चक्कर? आपको लगता है ये सब, एंड में क्या होगा? एंड में क्या होगा? जब बटेगा तभी बोलेगा साहब मैं तो हैप्पी नहीं हूँ, मुझे तो पूरा चाहिए, है ना। मैं बोलूँगा मुझे पूरा चाहिए। बांटना कोई नहीं चाहता, it is not in human nature to share. तो यही चीज़ है वैभव। अब ये तालिबान में भी फ्रैक्चर्स आएंगे, पहले भी आ चुके हैं। Taliban is not homogeneous entity, Taliban में फ्रैक्चर्स आएंगे। और कहाँ पे India का फ़ायदा है? India को ये ज़्यादा मोरालिटी वोरालिटी करते हैं ना, ये नॉर्थ ब्लॉक वाले, मुझे तो पसंद नहीं आती बात यार इनकी, मैं सही बता रहा हूँ कि we are the land of Gandhi and Buddha, वो ना अपने सूट वूट पहन के आते हैं, लाल टाई लगा के, यहाँ पे पॉकेट स्क्वायर लगा के, and we believe in the values of non violence and ये मत बोलो, ये मत बोलो, ये सब ये देश के लिए हानिकारक है। This is like a packet of cigarettes, पीते हुए अच्छा लगेगा, फेफड़े गल जाएंगे। साफ सीधी बात है। आप ये देखिए भारत के मफाद में क्या है। अगर भारत के मफाद में तालिबान से बात करना है, तालिबान से बात करिए। अगर भारत को लगता है लॉन्ग टर्म हम लोगों को नदर्न अलायंस में पैसा डालना है, नदर्न अलायंस में पैसा डालो, बट टेक अ साइड, और इधर be smart, play both sides, दोनों को पैसा दो, दोनों को पैसा दो, कुर्सी में बैठो, पिक्चर देखो, सामने से पॉपकॉर्न देखो, कौन सी साइड जीत रही है, जो जीतेगी उसको थोड़ा सा ज़्यादा दे देना, पैसा दोनों को देते रहो। ये भी एक चीज़ है। So it is the way we look at it and it is the way we want. I think India will not leave Afghanistan. देखो हिंदी में हम सब लोगों ने पढ़ा ना, रिक्त स्थान की पूर्ति आपने पढ़ी होगी ना, fill in the blanks, fill in the blanks. अगर आप चले गए Afghanistan से तो कोई ना कोई पैर वहां पे जमा लेगा। और Afghanistan से कश्मीर कितना दूर है आपको पता है? Actually it is less than 200 kilometres. वो ठीक है, वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान बीच में है, but Afghanistan to Kashmir is not very far, ये बगल में ही है, स्टोन्स थ्रो है, लिटरली स्टोन्स थ्रो है। Speaking in strategic terms it is a stone's throw. आप ऐसा पत्थर फेंके कश्मीर में गिरता है। तो आपको Afghanistan में इन्फ्लुएंस मेंटेन करना पड़ेगा कश्मीर को स्टेबलाइज करने के लिए और सेंट्रल एशिया जाने के लिए। Afghanistan is geo strategically and Pakistan has been isolated. अंत में मैं वही बात कहूंगा, to end all this I will just say one thing. Vaibhav देखो, सब लोगों ने अफगान तालिबान से बात करी, ठीक है, दोहा में पाकिस्तान का इनपुट था, इसमें कोई डाउट नहीं है, पाकिस्तान ने कोशिश करी सब, अब सब मिल गए, सब लोगों ने विजिटिंग कार्ड एक्सचेंज कर लिए, अब पाकिस्तान को कोई पूछ नहीं रहा। पाकिस्तान का जो लाहौरी मीडिया रो रहा है, क्योंकि तालिबान को जब फोन आता है ना, तो वो जो तालिबान को Afghanistan में कॉल आता है वो रावलपिंडी के थ्रू नहीं आता या इस्लामाबाद के थ्रू नहीं आता, वो डायरेक्ट आता है। तो मुल्ला बरादर पहुंचा है काबुल, मुल्ला बरादर किस तरीके से पहुंचा है? वो डायरेक्ट काबुल पहुंचा है, वो थोड़ा ना गया था वहां पे सलाम ठोकने के लिए कि जनाब आप जनरल बाजवा हैं, तोहफा कबूल कीजिए। उसने ऐसा नहीं बोला, he took a flight, he reached Kabul. फिर ईरान उनसे बात कर रहा है। ईरान के तो मफाद में था कि ये लोग खाली करें यहाँ से, अमेरिकन प्रेजेंस उसको खलता था Afghanistan में। ईरान से डायरेक्टली बात कर रहे हैं, तजाकिस्तान से डायरेक्टली बात कर रहे हैं, India से डायरेक्टली बात कर रहे हैं, अमेरिका से बात कर रहे हैं, रूस से बात कर रहे हैं। और ये जितने भी मुल्क तालिबान से बात कर रहे हैं, कोई भी पाकिस्तान के थ्रू बात नहीं कर रहा, ये डायरेक्ट पाकिस्तान तालिबान से बात कर रहा है। तो तालिबान को अब इसका भी चस्का लग गया है। और ये जो पूरा तालिबान ड्रामा कर रहा है ना, औरतों को कह रहा है कि आप जाओ ऑफिस में काम करो, हिंदुओं और सिखों के साथ तालिबान के लीडर चाय पी रहे हैं कि आप चिंता मत करिए, आप भी हमारे भाई हैं, आप फिक्र ना करें, हम आपका ख्याल रखेंगे। ये स्क्रीन सेवर है दुनिया को दिखाने के लिए, क्योंकि अब तालिबान को पता लग गया कि ये सब चीज़ें भी ज़रूरी हैं। सिर्फ लोगों के गले रेतना टेलीविजन स्क्रीन पे और उसका वीडियो बनाना और वेबसाइट पे अपलोड करना, this is not enough to run the world if you want to run a country. क्योंकि उनको बड़ा टेनुअस होल्ड है। देखो यार, साफ सीधी बात है, it's a very tenuous hold on Afghanistan. पिछली बार हफ्ते 10 दिन के अंदर तालिबान की गवर्नमेंट कोलैप्स हो गई थी जब अमेरिकन ने बमबारी शुरू करी थी। ठीक है, सबके अपने अपने मफाद हैं। अमेरिकन ने बोला है कि अलकायदा और इस्लामिक स्टेट का जन्म यहाँ पे, इसको ज़्यादा यहाँ पे पाँव ना बना पाए अपने Afghanistan में। आप देख लीजिएगा, जिस दिन पाँव बनाएंगे वहाँ पे, जिस दिन अपने पाँव गाड़ के रखेंगे Afghanistan में अलकायदा, और जिस दिन अमेरिका के ऊपर अटैक का अटेम्प्ट हुआ, अमेरिकन फिर वापस आ जाएंगे Afghanistan में। उनको क्या करना है, B-52 से बम ही तो गिराने, गिरा देंगे काबुल में, भाग जाएगा दोबारा Taliban. Same story repeat all over.
Okay guys, यहाँ पे जो है ना
इतनी इंफॉर्मेटिव वीडियो यार, मज़ा आ गया यार गाइस इतना।
बहुत जो है ना मज़े की हमें डिस्कशन जो है ना सुनने को मिली है। मेजर साहब ने जो है ना सारे तालिबान के बारे में जो फ्यूचर उनकी जो प्रेडिक्शन की है कि वो क्या कर सकते हैं। लेकिन जो पहली बात इन्होंने की है कि जो पाकिस्तान की कोशिश है कि उनको किसी भी सूरत जो है कश्मीर के अंदर लाया जाए, तो मेरे ख्याल से ये इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि तालिबान ने भी अपना जो है ना स्टेटमेंट जारी कर दी है अपनी कि हमारा जो है ना कोई लेना देना नहीं है कश्मीर के साथ, ठीक है, हमारे ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए पाकिस्तान India दोनों के साथ।
हाँ हाँ
और इन्होंने जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि India ये ना समझे कि शायद हम पाकिस्तान के थ्रू कश्मीर में घुस जाएंगे, उन्होंने ये क्लियर कर दिया भाई हम यहाँ पर पहले स्टेबल होना चाहते हैं, यहाँ पर स्टेबल होना चाहते हैं, यहाँ पर अपनी गवर्नमेंट लगाना चाहते हैं, कश्मीर से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, ये पाकिस्तान और India का इंटरनल मैटर है, वो जो करना उन्होंने करें, हम नहीं घुसने वाले।
हाँ, कोई वास्ता नहीं है, इंटरनल मैटर वो कुछ कर भी नहीं सकते, because आपने एक एग्रीमेंट, शिमला एग्रीमेंट साइन किया है जिसके मुताबिक थर्ड कंट्री इन्वॉल्व नहीं हो सकता, सिर्फ पाकिस्तान और India.
नहीं वो तो ऑफिशियल लेवल पे है ना एग्रीमेंट, ये तो इलीगल कह रहा हूँ ना, ये तो
इलीगल वे में भी नहीं तालिबान, क्योंकि अभी आपको Afghanistan को फुली आप लोगों ने कैप्चर नहीं किया, अभी वाइस प्रेसिडेंट भी हैं।
हाँ वही चीज़ है ना, वही चीज़ है। वो उन्होंने अभी तक पूरी आप अपने आप को पूरी तरह स्टेबल ही नहीं किया, तो वो अभी तक वो यही, मैं पहले भी यही मैंने बताया कि वो ये अभी तक यही बयान देते आ रहे हैं कि जिससे पॉजिटिव इन्वायरमेंट क्रिएट हो, उनको जो नेबरिंग कंट्रीज हैं खास तौर पर इस रीजन के कंट्रीज हैं वो ज़रूर एक्सेप्ट कर लें, ये मान के कि यार इनकी पॉजिटिव सोच है, ये कुछ नहीं करने वाले, मतलब ये अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे। उनकी भी ये जो है ना स्ट्रेटजी चल रही है तालिबान की।
और न्यूज़ ये भी आ रही है कि अमेरिका जैसे पहले कह रहा था कि हम यहाँ से निकल जाएंगे Afghanistan से, बट अब ये खबरें आ रही हैं कि Afghanistan से वो नहीं निकलेंगे।
सही नहीं है, निकल उन्होंने जाना है अभी खबरें अभी अगस्त के एंड तक उन्होंने निकल जाना है।
बट वो खबरें आ रही, प्रेडिक्शन कर रहे हैं।
वैसे मेजर साहब ने कहा है कि अगर इन्होंने स्टेबल ना किया काम को, इन्होंने दोबारा कोई इस तरह की हरकत की अलकायदा वगैरह ने, तो अफगान जो अमेरिकन आर्मी है वो सेम जैसे पहले आई थी वैसे ही दोबारा आके काबुल में अटैक करके ये भाग जाएंगे, वहीं पर कंट्रोल करके सारा दोबारा कंट्रोल ओवर कर लेगी। ये उन्होंने बात की है, वरना उन्होंने अभी तक ये डिसीजन किया कि हम जा रहे हैं, वो नहीं रुकने वाले। अभी इस तरह की कंडीशन है ही नहीं कि वो रुकें, मतलब अभी तो मोस्टली उन्होंने
नहीं, एयर डिफेंस सिस्टम जो है ना उनके पास नहीं है, तो ये बात दुरुस्त है कि अगर अमेरिका अटैक करेगा तो वो एयर के थ्रू ही मतलब डिफेंस के थ्रू करेगा।
हाँ वही ना, वहाँ से करेगा। अभी फ़िलहाल तो मतलब एयरपोर्ट, काबुल एयरपोर्ट उन्हीं का अंडर कंट्रोल में है, अभी वहाँ से निकल जाएंगे। अगस्त की लास्ट डेट जो है इस मंथ की दी हुई है अमेरिका ने, तो उन्होंने कहा कि लेकिन अगर हमारे बंदे ना जा सके सारे, अगर हमें और ज़रूरत हुई तो हम रुकेंगे, ठीक है ना।
और
उन्होंने तालिबान के साथ एग्रीमेंट किया कि हमारे साथ पंगा नहीं लेना जब तक हम निकलते नहीं है, वरना रिस्पॉन्स देंगे हम फिर। इसलिए तालिबान भी उन्होंने कुछ नहीं कह रहे, अंदर भी नहीं घुस रहे काबुल एयरपोर्ट के।
हाँ,
उन्होंने कहा जो करना है आप करें, जो डेडलाइन आपने दी है वहाँ तक हम आपको कुछ नहीं करेंगे। तो ये सीन चल रहा है यहाँ पे ना,
देखें अभी तक अमेरिका के $6 ट्रिलियन लग गए हैं वॉर के अंदर। ये जो वियतनाम वॉर है, ये अफगानिस्तान वॉर है, सीरिया वॉर है, इराक वॉर है, इसमें सिर्फ जो फ़ायदा हुआ है वो बिजनेस टाइकून्स को हुआ है या पॉलिटिशियंस, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस को हुआ है। तो दूसरी बात ये समझनी पड़ेगी हमें कि मतलब major gaurav arya ने लास्ट में जो बात की है वो काफ़ी ज़बरदस्त की है कि पाकिस्तान जो है वो उसका फ्यूचर अभी इसको प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता है।
सही बात है,
कराची के अंदर वही दोबारा फिल्म दोहराई जा सकती है जो पहले आज से 2-3 साल पहले थी तालिबान वाली।
बिल्कुल ऐसी है। वही ना, उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त बात की है कि पहले भी जो है ना सारे रेफ्यूजीज़ जो थे इसके अफगानिस्तान के भाग के पाकिस्तान में आ गए थे और पाकिस्तान इनको पनाह दी थी, ठीक है ना। तो अभी वो एज पाकिस्तान सिटीजनशिप अपने आप को कंसिडर करते हैं कि हम पाकिस्तानी सिटीज़न हैं और अपने आप जो है ना मतलब क्या कह सकते हैं कि अफगानिस्तान के साथ मिलने की कोशिश कर रहे थे वो भी पाकिस्तान को। लेकिन वही बात है, पहले ही हमने इतना बोझ बर्दाश्त किया, अभी तो उनको और मौका मिल जाएगा। अभी तालिबान की हुकूमत आ गई है, अफगानी भाग के पाकिस्तान की तरफ आएंगे और
और डुअल नेशनैलिटी भी पाकिस्तान में देखने को मिला कि डुअल नेशनैलिटी उन्हें मिल गई है।
हाँ, और इस पे जो है ना फिर पाकिस्तान को पहले भी बहुत इन्होंने लोड बर्दाश्त किया, मतलब इससे इकोनॉमी पे ऐसा नुकसान ही होता है काफ़ी जो है ना। जब एक नया पॉपुलेशन यकदम ऐसे इंक्रीज होता है ना तो उनके पास ना जॉब है ना करने को कुछ है, तो फिर एक इंस्टेबिलिटी की जो है ना सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। पहले भी बहुत मुश्किल से इनको संभाला है, तकरीबन लाखों की तादाद में 6 लाख या 5 लाख के करीब आए थे अफगानी महाजरीन पहले भी। अभी उन्होंने कहा अभी जो आएगा अभी दोबारा जो है ना वही सिचुएशन क्रिएट होगी तो पाकिस्तान के लिए बड़ा मसला क्रिएट हो जाएगा।
क्योंकि कराची के अंदर आपने देखा होगा बम धमाके काफ़ी हुए हैं आज से 3-4 साल पहले अगर चल जाए तो।
बहुत ज़्यादा हालात ख़राब थे,
फिर उसके बाद नवाज शरीफ के लास्ट 10 ईयर मतलब ईयर्स में आखिरी 2 सालों में उन्होंने काफ़ी कवर किया कराची के अंदर जो हालात थे।
रेंजर से लगा दी थी। तो बाकी उन्होंने जो मेजर साहब ने बात की वो बिल्कुल दुरुस्त है कि अभी तक भी हमें कुछ कंट्रोल में नहीं समझ आ रहा है, लेकिन ओवरऑल तो नजर आ रहा है तालिबान ने कंट्रोल कर लिया। लेकिन हो सकता है जैसे इन्होंने कहा कि हम ये जो साले हैं मतलब इनको हम सपोर्ट करें, इनको पूरी आर्मी की जो है ना प्रोवाइड करें, उनको पैसा दें फुल, तो हो सकता है हमारे अंडर काम करें और अभी तक मतलब ये रेजिस्टेंस इंक्रीज होती जाए। और उन्होंने कहा हम चाहें तो टैंक्स भी इनको प्रोवाइड कर सकते हैं और बहुत सारे इक्विपमेंट्स प्रोवाइड कर सकते हैं। तो लेकिन फिर बात वही आती है, मेजर साहब ने जो पिछली वीडियो में कहा था कि यार सब कुछ मतलब हम कर सकते हैं, लेकिन जो जज्बा है ना वो हम कहाँ से लाएं?
हाँ, रेजिस्टेंस बहुत कम देखने को मिली। असल में गाइस हमें ये समझ में नहीं आ रहा कि 3 लाख फौजी और दूसरी जानिब 75,000 जो तालिबान थे, जो कि इक्विप्ड भी नहीं थे, वेल इक्विप, मतलब उनके पास एयर डिफेंस सिस्टम भी था अफगानिस्तान के पास, बट इसके बावजूद तालिबान ने काफ़ी रेजिस्ट किया और अफगानिस्तान की तरफ से कोई रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिली।
टैंक्स वगैरह भी नहीं थे, इतना नहीं था वो, मतलब इसी बात पे मेजर साहब ने बहुत गुस्से से बात की थी कि यार अब पता नहीं हम इतना ट्रेनिंग करते रहे, हम सर खपाते रहे अफगानिस्तान आर्मी पे, अमेरिका सर खपाता रहा, उन्होंने इतनी ट्रेनिंग की है।
अशरफ गनी,
और आपको बताऊं अमेरिका की तरफ से भी एक बड़ा जो है ना डिसअपॉइंटमेंट वाला जो है ना एक बयान आया था कि यार हमने नहीं सोचा था कि ये क्या सीन मतलब इतना करेंगे, हमने इतनी ट्रेनिंग की है।
वही उसी की बात कर रहा हूँ, उन्हीं के जॉन बाइडन के मैं अल्फाज कोट कर रहा हूँ कि 3 लाख फौजी और वो दूसरी जानिब 75,000 फौजी, वो मुकाबला ही नहीं कर सकता। अफगानिस्तान के पास हर चीज़ है, वेपन्स जैसे दुनिया की दूसरी नेशंस के पास है।
तो इसी बात पे मेजर साहब ने अपनी रिसेंट वीडियो में इल्ज़ाम लगाया था कि अशरफ गनी पैसा लेके भागा है और चाइना से पैसा लेके भागा है, और इतना ज़्यादा पैसा था कि उसका हेलीकॉप्टर जो है वो टेक ऑफ नहीं कर पा रहा था, उसने एक्स्ट्रा पैसा बाहर फेंका।
चाइना ने दिया
हम ये सुन के हैरान रह गए हैं, बाकी ये सीन हुआ है।
क्या, मैंने कहा ज़बरदस्त, जो नीचे खड़े होंगे उन्होंने कहा
तो मतलब वाकई गुस्सा बनता है India का, इतने अच्छे रिलेशन थे और पूरी दुनिया का एक मान था कि अफगानिस्तान आर्मी इतनी स्टेबल तो है यार, अभी 3-4 महीने तो कुछ भी नहीं होने वाला, तो ये कदम ही हो गया सारा कुछ, समय से बाहर था बिल्कुल ऐसे।
जब हुक्मरान ही ऐसा निकले तो फिर उसके बाद नीचे वाले वैसे ही डिसअपॉइंट हो जाते हैं वहाँ।
तो मेरे ख्याल में यहीं पे जो है ना वीडियो को गाइस एंड करते हैं। तो हमारे जो डिस्कशन थी अगर आपने पसंद किया, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू आपको पसंद आया तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब गाइस जरूर कर दें। तो अपना रखें बहुत ख्याल, टेक केयर, खुदा हाफिज़।
टेक केयर, खुदा हाफिज़।